बंगलदेश के सामने इंडिया में जब संजू सामसन ने शतक लगाया तो लोगों ने कहा यार संजू सामसन कभी कभार तो चली जाते एक दो पारी तो वो हर साल IPL में भी खेलते नजर आएं कहानी तब हो जब साउत अफरीका जाकर अफरीका में अफरीकन गेंबाजों के सामने वो चड़कर खेल कर आएं और शतक लगा कर दिखाता संजू सामसन ने ये वाली बात कुछ है ज़्यादा सीरिसल ले लिया और उसका नतीजा ये था कि संजू सामसन भारत की हिस्ट्री के पहले ऐसे खिलाडी बन गए हैं जिन्होंने बाक टू बाक T20 इंटरनाशनल में शतक थे हुए बाई साब जलवा संजू सामसन का हो गया है और इस परफॉर्मेंस के बाद मानो एक बोल्ड स्टेट्मेंट भी दे दिया है कि गुरुब आप जैस्वाल को बाहर करते हो कि गिल को बाहर करते हो आप बाहर करते हो इशान किशन को बाहर करते हो अब शेक शर्मा को हमको नहीं पता हमको सिर्फ इतना पता है कि संजू सामसन को बाहर नहीं कर सकते हो और यह देखा क्योंकि संजू सैमसन ने 47 गेंदों पर साथ अफरीग के सामने शतक लगा है और अगर आपको लग रहा है कि ये पाटा पिश थी ये पिश वो थी जहां पर कोई भी आएगा मारेगा जाएगा तो आपको बाकी बल्लेबाजू के स्टाट देख लेने चाहिए क्योंकि संजू सैमसन जब तक क्रीस पर थे 14 ओवर 2 गेंद में टीम इंडिया का स्कोर 167 रन था 167 और संजू सैमसन के जाने के बाद टीम इंडिया आखरी के 5 ओवर 4 गेंद यानि 34 गेंद में केवल 35 रन बनाती है और 6 विकेट गवा देती है विच इंसेन 6 विकेट टीम इंडिया के जाते है संजू सैमसन एक बहुत स्ट्रॉंग मेसेज दिया है ओपनर के तौर पर बंगलदेश के सामने पहली इनिंग में शतक और साथ अफरीया के सामने फिर एक शतक और वो पहले इंडियन बन गए हैं जिनोंने इंटरनाशनल क्रिकेट में बाक टू बैक शतक जड़ा है तो दाट्स क्वाइट क्रीजी जिसके लिए आप उन्हें अखनॉलेज भी करेंगे तारीव भी करेंगे संजू सैमसं। स्ट फास्टेस्ट हन्ड़ेड बनाने वाले प्लेयर बन गए हैं साथ अफरीका के सामने टीट वेंट संजू सैमसं पहले विए किपर बल्लिबास बन गए इंडिया के जिसने international क्रिकेट में 2 century जड़ी ती 20 krit Sanju Samson पहले bucket key पर बल्लिबास बन गए है जीनोंने international cricket में 2 century जड़ी ले संजू samson now you can say that the remember the name of the name is enough Sanju Samson बड़ी हरानी की बात एक अभी तेन international गि anestesi लेक टो बैक-टो-बैक नहीं मिले वन नमबर पर तेकिन हम मिले तो फिर कमाल करते गए और दुनिया में बड़े लिमिटेड लोग है जिन्हों ने इंटरनाशनल क्रिकेट में दो बैक टो बैक सिंचुरी लगाई लिए जैसे राइली रूसो का नाम है 2022 में किया था फिल सॉल्ट ने 2023 में किया था संजू सैंसन ने काम 2024 में किया 107 रन 50 गिंदों पर 7 चौके 10 शक्के और वन मैं शो था यार वन मैं शो था मतलब बंगलादेश के सामने इनिंग को तुक्का कहने वालों के मूँ पर मानों संजू सैंसन ने मुक्का मारा है और एक तरफा खेल कर दिया लास्ट ओडियाई इनिंग शतक था लास्टी 20 इनि आपको इस्टाबलिश करने के लिए कदम बढ़ा दिया संजू सैंसन के आखरी दोनों T20 इंटरनाशनल शतक है 47 गिन 111 रन 50 गिन 107 संजू सैंसन दनियू स्टार फॉर इंडियन क्रिकेट T20 में इंडिया के लिए जिन खेलाडियों ने सबसे शतक लगाए हैं उसमें रोह शर्मा का नाम है पांच शतक सूर्या के नाम चार शतक है केल राहूल के नाम दो शतक है और संजू सैंसन के नाम भी दो शतक हो गया अधिक छक्का एक माश में लगा देना इतना असान नहीं है और संजू ने करके दिखाया संजू सैंसन ने कहा कि फ्लावर मस समझना फायर है मैं और फायर दिखने लगाया और यहां के बाद अब बाकी भी वाइट बॉल क्रिकेट में दिखाई पड़े ग ओडियाई में ब चदीब सिंग पांच रन प्रवी विष्णो येक रन कोई नी चला एक लड़का अकेले आया अकेले मारा अकेले गया और उसका रिजल्ट यह रहा कि इंडिया की बल्ले बल्ले हो गई है इंडिया दोसो पार कर गई है दाट डिफाइन से क्या कमाल है कमाल है मतलब यार पर आप एक बहुत बड़ा इंपक्ट रखते हो बहुत बड़ा मेसेज जो है वो देते हो सेलेक्टर्स को फैन्स को and I think that defines बाकि अभी शेक शर्मा he's wasting opportunities लगातार उन्हें मौके मिल रहे हैं वेस्ट कर रहे हैं जैस्वाल गिल जब आएंगे देखते हैं तब क्या होता है कौन जाता है चार पर कौन जाता है पांश पर but I think इस तरह ये performance के बाद आपकी opening बनती है let's just hope संजू कोन का due अब मिले आगे